Himachal Pradesh में इस साल के आखिर में कभी भी विधानसभा चुनाव हो सकते हैं। चुनाव को लेकर Congress इस वक्त सत्ता पर काबिज बीजेपी से चार कदम आगे चल रही है। अब Congress के अंदर टिकटों को लेकर दावेदारी शुरू हो चुकी है तो वहीं बीजेपी अपनी सत्ता बचाने के लिए नई नई परियोजना का लॉलीपॉप जनता को देने की कोशिश कर रही है। देखते हैं ये रिपोर्ट।
Himachal Pradesh विधानसभा चुनाव के लिए टिकटों के लिए घमासान शुरू हो गया है। Himachal Pradesh की अड़सठ सीटों पर होने वाले विधानसभा चुनाव के लिए Congress के टिकट के लिए तेरह नेताओं ने आवेदन किए हैं। दरअसल Himachal Pradesh विधानसभा चुनाव के मद्देनजर हिमाचल में Congress पार्टी ने टिकट लेने वालों से आवेदन मांगे थे, जिसकी अंतिम तारीख 1 सितंबर शाम पाँच बजे तक रखी गई थी, जिसमें Congress के टिकट के लिए अंतिम दिन में सबसे ज्यादा आवेदन मिले हैं। इन आवेदनों की संख्या तेरह तक पहुँच गई, जिसमें 670 आवेदन ऑनलाइन मिले। इसके अलावा 670 ऑफलाइन आवेदन किए गए हैं। इस बीच सबसे ज्यादा आवेदन हॉट सीट शिमला शहर के लिए आए हैं। शिमला शहर से टिकट पाने के लिए 40 से ज्यादा आवेदन आए हैं। इन आवेदनों को लेकर Congress पार्टी के महासचिव Naresh Chauhan ने जानकारी देते हुए कहा, अब इन आवेदनों की स्क्रूटनी की जा रही है कि कौन से क्षेत्र से कितने आवेदन आए हैं। इसके बारे में देर शाम तक या सुबह तक पूरी जानकारी मिल जाएगी। Himachal Pradesh विधानसभा चुनाव से पहले Congress ने 1 सितंबर को प्रदेश की जनता के लिए 10 गारंटी वाला मिनी चुनावी घोषणा पत्र जारी किया था। Congress ने अपने 10 वादों में पुरानी पेंशन योजना और 300 यूनिट तक बिजली प्रदेश की जनता के लिए मुफ्त देने का संकल्प लिया है। Himachal Pradesh में इस बार के चुनाव में आम आदमी पार्टी भी मैदान में है, जो Congress को नुकसान पहुँचाने के इरादे से ताल ठोक रही है। वहीं Congress ने बीजेपी से निपटने के साथ साथ आपसे भी मुकाबले के लिए एक प्लान तैयार किया है, जिसे Congress ने प्लान बी का नाम दिया है। Congress की माने तो राज्य में Congress फिर वापसी कर रही है और आपका प्रदेश में कोई वजूद नहीं है। वहीं पिछले चुनाव के रिजल्ट पर नजर डालें तो बीजेपी ने 44, Congress ने 21, सीपीआईएम ने एक और दो सीट निर्दलीय उम्मीदवारों ने जीती थी, लेकिन इस बार Congress 60 सीटों पर अपनी जीत का दावा कर रही है। dblive ki report.